देख रहे हैं इंडिया वॉइस आपकी सोच आपकी आवाज ब्रेक के बाद स्वागत है आपका शतक में आगे बढ़ेंगे अफगानिस्तान के हेलमें मेकार में हुए बम धमाके में उनीस की मौत पचास से ज्यादा लोग घाल इराग की अल्नूरी मस्जीद में बगदादी बना था खलिफा आईस आईस ने उसी को उड़ाया शंगाई सयोग समेलन ने मोदी में पाकिस्तान का नाम लिए बेगर कहा था कि आतम की गूटों पर बेगर सफाई दिये कारवाई की जानी चाहिए भारत के आबादी अगले साथ साल यानी 2024 तक चीन से जादा हो जाएगी इस समय तक दोनों देशों में करीव 144 कडोर लोग रहेंगे भारत को बिजनी के लिए 48 कडोर एर्वांस में देगा यूएस मोदी के दौरे से पहले अलान अमरिका ने सीरिया के फाइट जेट को मार गिराया है जिसके चलते रूस और अमरिका आमने सामने आ गए ब्रिटेन की राजधानी लंदन में 27 मंजुला टावर में बूदवा राद भूशन आग लग गई कई लोगों की मारे जाने की आशंका जबकि 30 से ज़्यादा लोग खायल बताय जा रहे अमरिकी प्रेसिडेंट डॉनाल ट्रम्प ने ट्वीट कर कहा कि नॉर्ट कोरिया से निपटने में नाकाम रहाची जर्मनी के बरलीन में एक ऐसी मजजीद वनी है जहां प्रूशों के साथ मैलाई भी नमाज पड़ती है पूर्तगाल में लगी भीशन आग आग से बचने के लिए 12 लोगों ने पानी की टंकियों में 6 घंटे बैट कर जान बचाई ने भतीजे से शीना पद बेटे मुहमद बिन सल्मान को बनाया काउन प्रिंस नोटबंदी की मार जहलने के बाद अब जीएशटी ने दिल्ली के वैपारी के माथे पर पसीना ला दिया है सरकार के इस फैसले के बाद घबराया कारोबार रिलाइंस जीओ के ग्रहा का आधार में बृद्धी और इसके चौथी तीमाही पर मुफ्त आफर में उद्योग के राजश्व में 11.7 फीजी की सलाना गिरावट आई है हफ़ते के अंतिम कारोबारे दिन एशियाई बाजारों में सुसी का महौल नजर आ रहा है और जापान का बाजार नेकेई सपार्ट होकर 20,110.5 के अस्पेट पर कारोबार कर रहा है आईफोन निर्माता कमपणी एपल से केंद्र सरकार ने पूछा कि वो भारत में कितना निवेश करेगी और कितने लोगों को नौकरी देगी टाटा ग्रूप की कमपणी टाटा पावर ने 4000 मेगावाट के मुंदड़ा पावर प्रोजेक्ट गो 51 प्रतिशत इस्तिदारिस के महच एक रुपे में बेचने का प्रस्ताव किया है देश भर में एक जुलाई से जेस्ट लागो होने जा रहा है और बुदवार को केरल द्वारा जेस्टी अधिनियम पारित कर दिया गया केवल जम्मो कश्मीर में नहीं हुआ पारे आतंकियों पर निगरानी और उनके बारे में सूचनाय साजा करने के लिए बने नाट ग्रिट के पास अब आम लोगों के पैन रेकॉर्ड्स और टैक्स डेटा भी उपलब्द होंगे इस साल अपरेल में एपीएफ नो अपनी एपीएफ योजना घर की खरीद के लिए शुरुआती और एमाई के बुकतान के लिए एपीएफ खाते के इस्तिमाल की अनुमती दिए फाइनेंशल दिकतों से जूज रहे टेलीकॉम सेक्टर ने अपनी वित्य हालत का बेवरा टेलीकॉम मंतराले को दिया है इसके लिए कमपणियों ने एक प्रेजेंटेशन दिया और एनपीए के रोड मैप पर सुझाव सौपे एक जुलाई को जीस्टी लागू होने के बाद पीम नरेंदर मोधी एक बड़ा कारेकरम करेंगे पीम मोधी एक जुलाई को दिल्ली में टैक्स विशुशक्जों को संबोधित करेंगे भारत होकी वर्ल्ड लीग सेमी फाइनल्स के अंतिम चार में इस्थान नहीं बना पाया है गुरुवार को इस क्वाटर फाइनल में मलेशिया ने तीन-दो से हराकर सेमी फाइनल में प्रविश्ट किया बिसेसियाई के प्रमु कारिकारी अधिकारी राहुल जोहरी ने मुख्य कोच के इस्तिफा देने के बाद भारतिय ट्रीम के प्रशासनिक मैनेजर कपिल मलहोत्रा से मांगी रिपोर्ट न्यूजलैंड किर्केट ट्रीम के विकेट कीपर और बल्लेबाज लियोग रोंकी ने अंतराश्टी क्रिकेट जगर्थ से सन्यास ले लिया है बिसेसी आई के मुख्य कारकारी अधिकारी ने कुम्ले कोली विवाद पर रिपोर्ट मांगी है अधिकारी ने चैंपेंस ट्वाफिक के दौरान हुई घट्ना के बारे में विस्तेज जानकारी मांगी है गोली कुम्ले विबाद पर पूर्व कप्तान सुनिल गवसकर का कहना है कि अगर कप्तान की पसंद और नापसंद इतनी माईनी रखती है तो सलाकार समीती का क्या फायदा अनिल कुम्ले के टीम इंडिया के मुख कोच पत्र से इस्तिफा देने के बाद इसी एसी का टीम का काम बहुत बढ़ गया है इस पूरे विबाद के बीच रवी शास्त्री के लिए राह बंती नजर आ रही है इससे पहले सचीन का उंगली और लक्षमन ने कोली और कुम्ले से अलग-अलग बात की थी इस तिकड़ी पर ही टीम इंडिया का अगला कोच चुनने की जिम्यदारी है सुत्रों के हवाले से खबर है कि कोच कुम्ले और कप्तान कोली में छे महिने से बादचित बन थी भारत के बैडमिंटन खिलाडी की दामभी श्रीकांत ने उस्टेलिया ओपन सुपर स्रीज के क्वाटर फाइनल में अपनी जग़ बना ली है श्रीकांत ने पुरू से एकल वर्ग के दूसरे दौर में वर्ड नमबर वन खिलाडी सोन वान हो को 15, 21, 21, 23, 21, 23 से माद दी रज्रीकांत ने दूसरे फिल्म साइन कर दी है वही काला फिल्म को लेकर तयारी में जुट गए है भारत में सफलता पाने वाली बाहुवली चूको विदेशों में भी काफी सराहा गया है बाहुवली चूको अंतर राज्चे फिल्म फेस्टिवल में ओपनीं के तौर पर दिखाए जाएगी ओम पूरी की मौत के बाद उनकी पहली पतनी सीमा कपूर उन्हें काफी याद करती है हाल ही में कहा कि मैं चूवलाइट जरूर देखने जाऊंगे क्योंकि उस फिल्म में ओम है निदेशक कबीर सुपर हिट फिल्म देने के बाद अब शारुख खान के साथ फिल्म बनाएंगे टीवी पर नागिन के रूप में मश्वूर हो चुकी मोनी रॉय बॉलिवूड में अपने डेब्यू के लिए तैयाद है संजेदत की बायोपीक और कभीर खान की टाइगर जिंदा का दर्शक बेस सब्री से कर रहे हैं इंतिजार दोनों फिल्मों का बॉक्स आफिस पर जबर्दस्त कराओं होने का नुमान जगत जासूस के बाद प्रमोशन के बाद कैटरिना काफ बुद्वार की रात आमीर खान के साथ ठक्स आफ हिंदुस्तां किस शुटिंग के लिए माल्टा रवाना हो गई अभी नेता सीथकी के आग में फिल्म बावो मोशाय बंदुबाद 25 अगस को रिलेज होगी इसमें बावो के जीवन के उताज चड़ाव को दर्शाय गया है फिल्म रागदेश का ट्रेलर संसत भवन में लॉंच होगा फिल्म के निर्देश का कहना है कि स्वतंत्रता संग्राम के नाइकों का सम्मान करने के लिए किया जा रहा है कपिर शमा सो के फैंस के लिए बड़ी खुश कबरी है खबर है कि चंदू चाय वाला भी कपिर शो पर वापसी कर सकता है अक्षा कुमार की फिल्म ट्वालेट एक प्रेम कथा का ट्रेलर रिलिस किया गया है और फिल्म के ट्रेलर को लोगों ने काफी पसंद किया है फिल्म ट्यूबलाइट आज हुई रिलिस सलमान सोहल खान इस्टारर फिल्म में शारू खान गेस्ट अपिरियंस देते नज़र आएंगे दर्शक बेसबरी से इस जोड़ी को बड़े परदे पर देखना चाहते है फिलाल मेरे साथ बुलेटन में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खपरों के लिए बने रहे हैं इंडिया वॉइस के साथ आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस आपकी सोच आपकी आवाज